Hello friends, welcome back to channel Sandeep Soni. आपका इस इंटरेस्टिंग video में स्वागत करता हूं। आज मैं बात करने वाला हूं होलसेल का वर्क बेसिकली किया कैसे जाता है। इसके पीछे video मैंने बात किया था होलसेल लाइसेंसिंग के बारे में, कितने टाइप का लाइसेंस होता है, कैसे लाइसेंस लिया जाता है। अगर आपने वो video नहीं देखा है और होलसेल का बिजनेस आप करने जा रहे हैं, डॉक्यूमेंटेशन आपको जानना है, लाइसेंस का सिस्टम आपको जानना है, कितना पैसा लगता है, कितना कॉस्ट लगता है, तो उस video का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर आप देख लीजिए। यहाँ पे हम बात करेंगे कि हम होलसेल के बिजनेस को इस्टेब्लिश कैसे करते हैं। जैसे मुझे किसी ने कमेंट करके बोला था कैश फ्लो के बारे में, तो थोड़ा सा उसके बारे में बात करेंगे, बट ओवरऑल बिजनेस किया कैसे जाता है, सिस्टम क्या होता है, सेटअप हम कैसे कैसे करते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो अगर आप न्यू हैं यहाँ पे तो आप पॉइंट वाइज सारी चीज़ नोट कर दी करते जाइएगा। एंड यहाँ पे कैसे सिस्टम जनरेट होता है, कैसे कस्टमर हम बनाते हैं, उनसे प्रॉफिटेबिलिटी कैसे निकालते हैं, पेमेंट कैसे निकालते हैं, वो चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताता जाऊंगा वन बाय वन करके। तो हम शुरू करते हैं video को कि आपने, मैं ये मान रहा हूँ कि आपने लाइसेंस ले रखा है। एक्चुअली लाइसेंस आपने ले लिया, लाइसेंस बेसिकली तीन यहाँ पे लगने वाले हैं। अगर फुल फ्लैश आप काम करना चाहते हो तो पहले नंबर पर आपका ड्रग लाइसेंस, दूसरे नंबर पे आपका जीएसटी एंड तीसरे नंबर पे आपका फूड लाइसेंस, क्योंकि मल्टीविटामिन्स वगैरह भी जनरली हम सेल करते हैं। और आज के डेट में ना बहुत सारे मल्टीविटामिन, सॉरी मल्टीविटामिन नहीं, न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट्स आने लग गए हैं मार्केट में, इसलिए एफएसआई का या फसाई का लाइसेंस आपके पास होना जरूरी है और फसाई का लाइसेंस बहुत आसानी के साथ बन भी जाता है। ठीक है, ये तीन लाइसेंस आपके पास में है। अब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ प्रिस्क्रिप्शन बेसिकली मार्केट के लिए। प्रिस्क्रिप्शन या जेनरिक दोनों में लगभग ऑलमोस्ट सेम कॉन्सेप्ट रहता है मार्केटिंग का, बस डिफरेंस यही होता है कि दोनों लगभग लगभग एक जैसा काम करने का तरीका होता है। सिर्फ डिफरेंस इतना है कि भाई प्रिस्क्रिप्शन के अंदर जहाँ जहाँ डिमांड आता है वहाँ वहाँ हम जो है माल सप्लाई करते हैं और जेनरिक के अंदर हम सभी लोगों को कवर करते हैं, राइट। तो इस तरीके से पैटर्न होता है काम करने का। अब यहाँ पे हम जेनरिक प्रिस्क्रिप्शन में दोनों को लेके चल रहा हूँ तो दोनों के बारे में बताता जाऊंगा, लगभग लगभग सिमिलर है। तो पहले मैं नंबर पे आता है कि अगर मैं होलसेल काम करने जा रहा हूँ तो माल कहाँ से परचेज करूँगा, जो गुड्स मुझे लेना है, जो मुझे सेल करना है, क्योंकि जैसे ही मैं नया नया स्टॉकिस्ट बनाऊंगा, ऐसा तो है नहीं कि आते ही मुझे कोई नया स्टॉकिस्ट अपॉइंट कर देगा, कंपनी के डायरेक्ट ऑथराइज में बन जाऊंगा, ऐसा नहीं होने वाला है। ऐसा नहीं होने वाला है, मैं बिल्कुल सही बात नहीं बोलूँगा, हो भी सकता है आपके, आपने फार्मा में पहले से काम किया हुआ है, मैनेजर्स आपके जान पहचान के हैं, आपको लोग जानते हैं, तो उस कंडीशन के अंदर ऐसा मैं बोलूँ बिल्कुल नहीं हो सकता। बहुत सारे लोग हैं पहली कंपनी में बड़ी कंपनी के साथ स्टार्ट करते हैं, लेकिन जनरली ऐसा तब होता है जब वो खुद उसमें इन्वॉल्व हो या उनके बहुत अच्छे लिंक हो। ठीक है, फार्मा से कहीं नहीं कनेक्टेड हो। अब मैं ये मान के चल रहा हूँ आपका कोई कनेक्शन नहीं है, आप बिल्कुल ब्लैंक हैं अभी, राइट। तो आप काम करने जा रहे हैं।
तो माल कहाँ से खरीदेंगे, या बहुत सारे लोगों को तो ट्रेडिंग या सस्ता माल कहाँ से खरीदेंगे। तो पहले आप ये समझो कि डियर, ट्रेडिंग या सस्ता माल खरीदे बेचने में तब मज़ा आता है जब मेरे पास कोई लेने वाला हो, राइट। अभी तो जब मैं नया काम करने जा रहा हूँ ना, मुझे तो पता ही नहीं है कि मेरा माल बिकेगा कौन सा, <laughs> मेरा कस्टमर कौन है, कितना वो लेगा, किस रेट में लेगा, मुझे कुछ भी नहीं पता है। सस्ते में ज़्यादा माल अगर आप ले आओगे तो उसको बेचोगे कहाँ पे? तो बहुत सारे लोग मिस्टेक यही करने कर जाते हैं स्टार्टिंग में ही कि सस्ता माल ढूंढना शुरू कर देते हैं कि सस्ता माल कहाँ मिलेगा वहाँ से लेके आएंगे। सस्ता माल लेना अच्छी बात है, तब लेना चाहिए जब आपके थोड़ा फार्मेसी जो होलसेल है सेटअप हो जाए, आपके पास कस्टमर आ जाए, थोड़ा डेटा आ जाए, आपको पता चल जाए कि यार मैं महीने के अंदर ना बीकासोल के सौ डब्बे बेच सकता हूँ, मैं पेंटाप्रोजोल डोमपेरिडोन के ना फिफ्टी बॉक्सेस लिक्विडेट कर सकता हूँ, मेरे पास कैपेसिटी है, मेरे पास कस्टमर है, मेरे पास रिटेलर्स हैं। देन ट्रेडिंग या सस्ते माल के पीछे हमें भागना चाहिए, ठीक है। स्टार्टिंग में हमें जो है सस्ते माल के पीछे नहीं भागना चाहिए, हमें माल कहाँ से मिलेगा, ठीक ठाक सा रेट कहाँ से मिल, मिल जाएगा, और कुछ ब्रेकेज एक्सपायरी आए तो रिटर्न कैसे हो जाएगा, उसके ऊपर फोकस करना चाहिए। तो सबसे पहले आप चाहे जेनरिक स्टार्ट करें या प्रिस्क्रिप्शन मार्केट स्टार्ट करें, उस कंडीशन के अंदर आपको as a semi stockist friend काम करना पड़ेगा और जो गुड्स परचेज करना पड़ेगा आप अपने सिटी के ही किसी दूसरे होलसेलर से परचेज कर सकते हैं। सबसे अच्छा तरीका तो यही है, किसी होलसेलर के साथ टाई अप कर लो। अब यहाँ पे आपके मन में एक क्वेश्चन ये आ सकता है कि सर वो मुझे क्यों देगा माल बेचने के लिए, वो खुद ही बेच रहा है, या फिर वो सस्ते में बेचेगा और मैं महंगे में बेचूंगा क्योंकि मैं उससे ले रहा हूँ, ऐसा डाउट आपके मन में आ सकता है, राइट। या आपको लगता है कि अब मुझे दे मिलेगा ही नहीं। तो देखिए ये जो होलसेल का फ्रेंड बिजनेस है ना, ये बिजनेस के अंदर प्रॉफिट ही जो आता है ना वो टर्नओवर से आता है। जितना ज़्यादा टर्नओवर और जितना फास्ट टर्नओवर होगा उतना ही अच्छा पैसा कोई भी आदमी कमाएगा। तो आपके सिटी वाला जो होलसेलर है वो आपको माल इसलिए दे देगा क्योंकि आप उसको कैश में पेमेंट कर रहे हो और उसको क्या करना है, अपने साइकिल को रोटेट करना है। यही चीज़ आप भी करेंगे, साइकिल को रोटेट करना। ये नहीं ध्यान देना है कि यार मैं तो अपने बाजू वाले कंपिटिटर को, मान लीजिए कल के डेट में आपके पास भी कोई कंपनी आ जाती है और आपका बगल वाला पड़ोसी आपसे माल मांग रहा है कि सर सेम ही मुझे दे दो, तो आप नहीं दे दो कि यार ये ज़्यादा सेल कर रहेगा। अरे वो ज़्यादा सेल कर लेगा तो आप माल दे रहे हो, दो परसेंट तो ले ही रहे हो, और होलसेल का टोटल धंधा ही दो परसेंट का होता है, दो से तीन परसेंट का ही मार्जिन होता है ओवरऑल, राइट। तो यहाँ जितना जल्दी जो पैसे को रोटेट कर ले जाता है उतना ज़्यादा प्रॉफिट कमा ले जाता है। ये आप बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लो होलसेल के अंदर, सभी बिजनेस को होलसेल में आता है। पैसा कितना फास्ट आप हो, क्योंकि आपके पास मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है, मैक्सिमम प्रॉफिटेबिलिटी वो केमिस्ट के पास में है, आप लोअर प्रॉफिट पे काम कर रहे हो, तो आपको पैसे को जितना जल्दी जल्दी फास्ट आप रोटेट कर लेंगे, आपके पास दो परसेंट में कोई मिल, दो परसेंट प्रॉफिट मिल रहा है, कोई आपसे माल लेने को तैयार है, कैश में पेमेंट कर रहा है, दे दो, दो परसेंट कमा लिया तुरंत एक घंटे के अंदर वही माल फिर मंगा लिया आपने, राइट। तो इसलिए आपके लोकल स्टॉकिस्ट क्या करेगा, जो भी लेंडिंग प्राइस होगा, लेंडिंग प्राइस क्या होता है, जिस रेट पे उसने ऑथराइज, जिस भी कंपनी का ऑथराइज डीलर है उससे उसने परचेज किया होगा, तो इसको हम लैंडिंग प्राइस बोलते हैं। तो लैंडिंग प्राइस जो भी होगा उस प्राइस के ऊपर दो परसेंट वो लगा के कहीं कहीं कुछ कुछ स्टॉकिस्ट तीन परसेंट भी लगा लेते हैं, लेकिन उनसे बोला हमें रेगुलर काम करना है, जुड़ के काम करना है, दो परसेंट पे बात बन जाएगी मोस्ट ऑफ द केसेस में। तो दो परसेंट उस प्राइस के ऊपर लगा लेगा और दो परसेंट ऐड करने के बाद आपको माल दे देगा। अब देखो लोकल में लोगों के साथ कनेक्ट करने में फ़ायदा क्या होता है। लोकल में कनेक्ट करने का सबसे बड़ा जो बड़ा फ़ायदा है, कभी भी आप माल लेके जाओगे, दो चार काउंटर माल ले आप बन गया, हो सकता आपने माल उनको ना दिया हो, पुराना ही माल उनका एक्सपायर हो, लेकिन वहाँ पे आप ऐसा नहीं बोलोगे कि मैं सेमी स्टॉकिस्ट में काम कर रहा हूँ, आप बोलोगे कि भाई मैं भी इसका ऑथोराइज डीलर हूँ, ऐसा ही करके, या मेरे पास भी कंपनी है, तो एक्सपायरी ब्रेकेज आपको पकड़ा देगा। अब जब ब्रेकेज एक्सपायरी पकड़ा दिया तो आप उसको क्या लेने से मना करोगे तो आपका रिलेशनशिप खराब हो जाएगा, मजबूरी में आपको उस कंपनी का माल लेना पड़ेगा। क्योंकि प्रिस्क्रिप्शन मार्केट में कैसा होता है, वहाँ पर माल वापस हो जाता है, बट जेनरिक मार्केट के अंदर माल वापस नहीं होता है, ठीक है। जेनरिक में कोई टेंशन नहीं, बट प्रिस्क्रिप्शन में क्योंकि गुड्स वापस होता है तो इसलिए ये चीज़ आपको करना पड़ेगा। तो जब भी कोई गुड्स एक्सपायरी आपके पास में आता है तो जहाँ से आप कनेक्टेड है वहाँ पे उसको वापस कर दीजिए, सीएन उस वहाँ से सीएन आपके इशू हो जाएगा, आप अपने पार्टी को सीएन इशू कर दीजिए। तो पहला काम यही करना है कि आपको नियर बाई टेरिटरी से ही माल उठाना है। दूसरा काम करना है कि नियर बाई में देखिए बड़ी दूसरी डिस्ट्रिक्ट बड़ी, जैसे मैं यहाँ इलाहाबाद में हूँ, ठीक है, मेरा ऑफिस इलाहाबाद प्रयागराज में भी है, तो प्रयागराज का अगर मुझे होलसेल यहाँ पे करना है तो मैं माल कहाँ से उठाऊंगा? मैं दो जगह से माल उठा सकता हूँ। एक तो पहला लखनऊ मेरे पास में एक बहुत बड़ी टेरिटरी है जहाँ पे हर एक माल मिल जाएगा, सही रेट मिल जाएगा, और नियर बाई टेरिटरी मेरी बनारस है, वाराणसी। तो वाराणसी से मैं माल उठा सकता हूँ, बड़ा बड़ा मार्केट हाउस है वहाँ पे, बड़ी मंडी है, ठीक है, फार्मा की, वहाँ से मैं पिकअप कर सकता हूँ माल। और दूसरा सबसे अच्छा तरीका है कि मैं लखनऊ चला जाऊँ और लखनऊ से माल खरीद लूँ। तीसरा मेरे लिए ऑप्शन दिल्ली भी है, आप ऑल इंडिया में कहीं से भी दिल्ली से माल परचेज कर सकते हैं, दिल्ली में भी आपको अच्छा रेट मिल जाएगा, राइट। तो आप माल कहीं से भी परचेज कर सकते हैं, लेकिन मैं पहले प्रेफरेंस मैं अपने इलाहाबाद में अगर मैं ऊपर कर रहा हूँ तो मैं इलाहाबाद में लूँगा, थोड़ा मैं काम करूँगा, जैसे जैसे मेरे पास डिमांड आएगी मैं लखनऊ जाऊँगा, मैंने देख लिया कि ये प्रोडक्ट यार पचास डब्बे मेरे पास बिकने लग गया है, मैं जाऊँगा लखनऊ और लखनऊ से वही वाला माल थोड़ा सा सस्ते में मैं उठा के लेके चलाऊँगा, तो मैं काम करूँगा, राइट। तो पहला काम है माल कहाँ से लेना है, गुड्स कहाँ से लेना है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब आप गुड्स ले आए अपने पास में, अगर आप प्रिस्क्रिप्शन में काम कर रहे हैं या जेनरिक में काम कर रहे हैं, पाँच से लेके दस कंपनी के बीच में आप माल लेके काम कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। पाँच से दस कंपनी के बीच में, मतलब कंपनियों का नंबर, और एक कंपनी का जो माल लेना है वो पंद्रह से बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार, इससे ऊपर का माल नहीं लेना है। और उस कंपनी के एमआर के टच में रहना है, उसने बो-, उसको बोलना है कि भाई जहाँ भी रिक्वायरमेंट आएगा मुझे ऑर्डर दो, मैं सब जगह सप्लाई करने को तैयार हूँ, ठीक है। तो जिस भी कंपनी का आप गुड्स ले रहे हैं, सिप्ला के साथ काम कर रहे हैं, आप जो है सन फार्मा के साथ काम कर रहे हैं, एल्केम के साथ काम कर रहे हैं, अरिस्टो के साथ काम कर रहे हैं, जहाँ भी आप काम कर रहे हैं, सभी जगह कोशिश करिए एमआर के साथ अटैच, क्योंकि अगर आप अच्छी सप्लाई करेंगे और एमआर के साथ आपके अच्छे रिलेशन बन जाएंगे तो वो अपने रेगुलर स्टॉकिस्ट से ज़्यादा आपको ऑर्डर देने लग जाएगा, और जो दो परसेंट आप दे रहे हैं वो खुद ही वहीं कहीं नहीं मैनेज करा देगा, आपको स्कीम वगैरह दिला देगा। तो एमआर के पास में बहुत पावर होता है, चाहे वो जेनरिक हो या फिर प्रिस्क्रिप्शन मार्केट हो, ठीक है। आपके पास में माल आ चुका है, अब आपको मार्केट में सेल करने जाना है।
तो अब मार्केट को फ्रेंड हम दो पार्ट में बेसिकली डिवाइड कर देते हैं। एक तो सिटी का एरिया पूरा पेरिफेरी जो होगा पाँच दस किलोमीटर का एरिया होगा, जहां पे हम माल को, गुड्स को डेली सप्लाई करेंगे एज पर द रिक्वायरमेंट, ठीक है। एंड दूसरा एरिया होगा पेरीफेरी का एरिया, मतलब बाहर, सिटी के बाहर का एरिया। अब सिटी के जो बाहर का एरिया है तो आप देखो कि आप कहाँ तक सप्लाई कर सकते हो और कौन-कौन सा एरिया सप्लाई कर सकते हो। सिटी से हम साठ सत्तर किलोमीटर, सिक्सटी टू सेवेंटी या नाइन्टी किलोमीटर तक भी लोग सप्लाई करते हैं। हिल एरिया में तो टू हंड्रेड किलोमीटर तक सप्लाई होता है, बट जनरली केस में, जनरल केस में देखूँ तो सिक्सटी टू सेवेंटी किलोमीटर्स तक जो है कोई भी स्टॉकिस्ट बहुत आसानी के साथ में सप्लाई करता है। तो आपको क्या करना है कि डेज फिक्स करने हैं, किस दिन कहाँ काम करने जाना है according to the potential. Market का पोटेंशियल जैसे होता है उसी पोटेंशियल के हिसाब से आप सिलेक्ट कर लीजिए कौन कौन सा मार्केट कवर करने वाले हैं, कौन ट्वेंटी किलोमीटर कब कर, कवर करने वाले हैं। मतलब आपको एक चार्ट बनाना पड़ेगा, मंडे ट्यूसडे ऐसे वीक का पूरा ले लीजिए चार्ट, पेन से लिख लीजिए नहीं तो नोटबुक के ऊपर, और प्लान कर लीजिए मंडे को कहाँ काम करने जाएंगे, ट्यूसडे को कहाँ काम करने जाएंगे, थर्सडे को कहाँ काम करने जाएंगे, एंड सैटरडे को अपने ऑफिस में रहेंगे, हिसाब किताब सारा देखेंगे या लोकल सप्लाई के ऊपर ध्यान देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्लान बना लीजिए। और स्टार्टिंग में अगर आपका बजट कम है तो उस केस के अंदर आप किसी को मत रखिए, खुद ही अकेले काम करिए। थोड़ा मार्केट में जाएंगे शुरू शुरू में, ऐसा नहीं कि बाहर बहुत ज़्यादा ऑर्डर आपको मिलने वाला है, थोड़ा जल्दी निकलिए घर से और थोड़ा जल्दी आ जाइए, ताकि जो लोकल की सप्लाई रहे शाम को चार से लेके शाम को सात बजे आठ बजे के बीच में या रात में नौ बजे तक लोकल की सप्लाई पूरा कंप्लीट कर लो आप, और डे के अंदर जो है आप इंटीरियर की सप्लाई कंप्लीट कर लो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्रोडक्ट आपको ले लेना है और इस तरीके से प्लानिंग कर लेना है कि पूरे वीक में आप कहाँ कहाँ जाने वाले हैं, राइट। तो अगर आपके पास बजट ज़्यादा है, आप मान लीजिए ट्वेंटी लाख रुपीज़ से शुरू कर रहे हैं, ट्वेंटी फाइव लाख रुपीज़ से होलसेल शुरू कर रहे हैं, तो उस केस में क्या आप एक मेडिकल रैप या सेल्स बॉय, मेडिकल रैप नहीं बोलेंगे, सेल्स बॉय अपॉइंट कर सकते हैं। आप अपना शॉप पे रहेंगे, तीन दिन आप भी बाहर जाएंगे। ऐसा नहीं कि आप मेरे पास पैसा है तो मैं अपॉइंट कर लिया हूँ तो मैं बाहर नहीं जाऊँगा। बाहर जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाहर इन द सेंस सप्लाई करने बाद जाना बहुत ज़रूरी है। सप्लाई करने जाने से आपका रिलेशन बन सकते हैं, ठीक है। जो रिलेशन आपका मेडिक जो सेल्स बॉय होगा वो नहीं बना पाएगा, ठीक है। आप जाएंगे खुद से पर्सनल रिलेशन बिल्डअप कर सकते हैं। अच्छे बड़े काउंटर जितने भी हैं वहाँ पे खुद जाइए, खुद रिलेशनशिप ब्रेक करिए और वहाँ पे अपने माल को लगाइए, ठीक है। अब ये सिस्टम कैसे चलेगा, आपने जब प्लान बना लिया पूरे वीक कि किस दिन कहाँ जाना है, उस दिन आप जाइए। जो सिटी का फ्रेंड कंडीशन होता है, सिटी की सप्लाई होती है, उसके अंदर ज़्यादातर, ऐसा कोई फिक्स रूल नहीं है इसका, बट ज़्यादातर कंडीशन के अंदर क्या होता है कि हर महीने जितना भी पूरे मंथ में आपने माल सप्लाई किया हुआ है उसका पेमेंट आपको मंथ एंड पे एक चेक बन के मिल जाता है। मंथ एंड पे बहुत सारे होलसेलर क्या करते हैं, पूरे मंथ बिल नहीं देते हैं, पूरे मंथ क्या करते हैं वो सिर्फ चालान पे माल सप्लाई करते हैं। अब ये बिल और चालान क्या चीज़ होता है उसको थोड़ा समझ लेते हैं। चालान एक प्रकार से एस्टिमेट जिसको आप बोल सकते हैं मोटा मोटा, ठीक है, एस्टिमेट बिल होता है, मतलब वो एक्चुअल बिल नहीं होता, एस्टिमेटेड होता है, उसको बिल नंबर नहीं होता, चालान नंबर होता है, ठीक है।
तो क्या करते हैं, चालान, <clears throat> जैसे आपने चालान कंप्यूटर से बनाया तो एक ही चालान में बार बार प्रोडक्ट ऐड होता जाएगा, बार बार नया चालान आपको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जबकि बिल आपको हर बार नया बनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर एक ही में करोगे थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन चालान में क्या होता है, अमाउंट वाला कोई झंझट होता नहीं है। बस ये होता है कि भाई आपने ये सामान दिया है, पार्टी रिसीव करेगी। सिटी के अंदर बहुत सारे स्टॉकिस्ट क्या करते हैं, चालान पे माल सप्लाई करते हैं और बिल जो है पूरे मंथ के एंड में जनरेट करते हैं। आप दोनों तरीके से हर बार भी बिल जनरेट कर सकते हो और चालान में माल देके मंथ एंड में भी बिल जनरेट कर सकते हो, चॉइस आपकी है, ठीक है। चालान पे क्या होता है, पूरे मंथ का एक ही बिल बनता है, जिससे हिसाब किताब कर पाना ईजी होता है, आसान होता है। जबकि अगर पूरे महीने आपने बिल बोला, मैंने दस दिन दस बार माल सप्लाई किया किसी भी मेडिकल स्टोर पे, तो आपके दस बिल हो जाएंगे, दस का कैलकुलेशन देखना पड़ेगा आपको। लेकिन मंथ में एक ही बिल किसी पार्टी का बना हुआ है तो उससे क्या होगा, सब उसको जो भी पार्टी होगी उसको भी काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। सारे बिल को चेक करो, सबका पैसा ऐड करो, तब चेक बनाओ। ऐसे में क्या हुआ है कि चालान सारा मिलाया, मैच किया, उसी का बिल मिल गया और एक ही बिल रहा, एंट्री करनी उसको भी आसान हो गया और प्लस चेक बनाना आसान हो गया, एक ही पे सारा कुछ मिल गया। सेम चीज़ आपके कंप्यूटर के अंदर एंट्रीज कम हो जाती हैं तो कैलकुलेशंस ईजी हो जाती हैं। <clears throat> तो आपकी चॉइस है, आप चालान पे दो या आप बिल काट के दो, आपकी ये टोटल आपकी चॉइस है, ठीक है। दोनों प्रैक्टिस होता है मार्केट के अंदर। जिसकी ज़्यादा सप्लाई होता है वो चालान को प्रीफर करता है, बहुत सारा बिल हो जाएगा, नहीं तो लोग चालान पे देते हैं, ठीक है। तो अब आपने जिस दिन भी जहां का प्लान बनाया है वहां काम करने जाएंगे। मंडे को जहां प्लान बनाया मंडे को काम करने जाएंगे, और मंडे को जहां जाएंगे एवरी मंडे वहीं जाना है, मतलब जो डे जहां के लिए फिक्स हो गया है उसको वहीं हमेशा ही जाना, डे को इधर उधर नहीं करना है, क्योंकि जो मेडिकल स्टोर वाला होता है ना उसको वैसा ही याद हो जाता है कि भाई ये पार्टी इस दिन आती है, तो उसके अकॉर्डिंग वो पेमेंट वहाँ पे रखती है। अब आपने जहाँ प्लान किया वहाँ काम करने चाहिए, जाइए, हर महीने जाइए। अब जाने से पहले क्या करिएगा, एक डायरी ले लीजिएगा। आप शुरू शुरू में काम करने जा रहे हैं, जितने भी मेडिकल स्टोर फ्रेंड आप मिलने वाले हैं, राइट, जितने भी मेडिकल स्टोर आप Visit करने वाले हैं, सभी मेडिकल स्टोर का नाम, एड्रेस और उनका मोबाइल नंबर। जब अब नया नया आपने काम शुरू किया है, हाँ, जाने से पहले आपको डायरी लेना है, पेन लेना है, एंड जो भी कंपनीज है और उनके जो प्रोडक्ट हैं उसका एक प्रिंट आउट ले लीजिए एक्सेल सीट पे, ताकि आप उसको लेमिनेट लेमिनेट करा लीजिए कि मेरे पास इन कंपनियों के ये प्रोडक्ट हैं। आपको बताना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाए, काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाए, इसलिए ऐसा करना जरूरी है, राइट। तो आप क्या करेंगे, अपना दो तीन पेज का लेमिनेशन करा लीजिए, उसको भी साथ में करी करिएगा। अगर आप जेनरिक में काम कर रहे हैं तो जेनरिक में भी सेम रूल FOLLO करना है आपको, जो भी कंपनी आपके पास में हो उसके जो रनिंग ब्रांड हो वो परचेज कर लीजिए। अब यहाँ पे आपके मन में एक क्वेश्चन और भी आना आ सकता है कि सर मैं कौन सी कंपनी लूँ, किस कंपनी के साथ अपनी जर्नी को मैं स्टार्ट करूँ, चाहे जेनरिक वाले हों या प्रिस्क्रिप्शन वाले हैं। तो अच्छी कंपनी के साथ फ्रेंड हमेशा काम करना चाहिए। अगर आप जेनरिक में काम कर रहे हैं तो सबसे पहले सिप्ला का नाम मान लीजिएगा सबसे ज़्यादा, क्योंकि सिप्ला सबसे ज़्यादा सेल होता है, ठीक है। तो मैं आपको कंपनी बता दे रहा हूँ, स्क्रीन पे भी मैं यहाँ पे डाल दूंगा, तो स्क्रीन पे भी आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। आ, सिप्ला का मान ले लीजिए, ली फोर्ड का मान ले लीजिए, स्मार्ट लेबोरेटरीज का ले लीजिए, टोरेंट का माल ले लीजिए, अजंता का माल ले लीजिए एंड लेबरोड मैंने शायद बता दिया आपको। ये पाँच सात कंपनीज हो गई। अब इसके साथ माइक्रो का भी थोड़ा बहुत माल चाहो तो उठा सकते हो, एमक्योर का माल उठा सकते हो, एल्डर फार्मा को उठा सकते हो, ठीक है। एक विंग्स फार्मा के कुछ प्रोडक्ट और आते हैं, उसका उठा सकते हो, ये मैं लगा भी दूंगा। ये सारी जेनरिक कंपनियां हैं, तो इसमें से आप माल लेके काम कर सकते हैं। इनका मार्केट में बढ़िया सेल होता है, ठीक है, इनके एमआर भी अच्छे से काम करते हैं। अब दूसरी तरफ मैं बात करता हूँ कि अगर प्रिस्क्रिप्शन मार्केट में काम कर रहे हैं तो किस कंपनी के साथ काम शुरू करना चाहिए। तो प्रिस्क्रिप्शन मार्केट में आप एल्केम ले लीजिए, उसके प्रोडक्ट बहुत अच्छे सेल होते हैं। ल्यूपिन का ले सकते हैं, मैनकाइंड की आप मेडिसिन ले सकते हैं, डॉक्टर रेड्डी आप ले सकते हैं, सन फार्मा आप ले सकते हैं, आ, टोरेंट फार्मा का आप लेके काम कर सकते हैं। आ, और भी जो मुझे याद आएंगी अच्छी लगेगी, उसका जो और थोड़ी मिडिल क्लास कंपनी है, अरिस्टो का माल आप ले सकते हैं, उनके साथ एलेम्बिक का माल आप ले सकते हैं, ठीक है। वैसे ये इन कंपनियों का अपने खुद के आठ आठ दस दस डिवीजन है। ये पाँच सात कंपनी आप लेंगे ना, उतने में बहुत हो जाएगा, ठीक है। पांच कंपनी बहुत सफिशियंट है प्रिस्क्रिप्शन मार्केट में शुरू में काम करने के लिए। पांच कंपनी में अगर आप थोड़ा थोड़ा एक डिवीजन का दस हज़ार का भी माल लेंगे फ्रेंड ने, तो सारे डिवीजन मिला के एक लाख में एक ही कंपनी में इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, राइट। तो आप थोड़ा थोड़ा मान लीजिए और जिस डिवीजन में जिसके रनिंग प्रोडक्ट हो वही फिलहाल के लिए आप लीजिएगा। और एफएमसीजी का माल लेना चाहो तो वो भी आप चाहो, आपकी इच्छा है वो तो ले सकते हो, ठीक है। तो मैंने कंपनी दोनों आपको बता दिया, इन कंपनी से अपना कैरियर आप होलसेल में स्टार्ट कर सकते हैं। अब जो भी आपने प्लान बनाया है वहाँ पे जाइए, शुरू शुरू में आप काम करने जाएंगे, लोग इंटरटेन करते हैं, मेडिकल स्टोर वाला अच्छे से बात करता है, कोई दिक्कत नहीं। आप बताइए कि आपने नया काम शुरू किया हुआ है, अपना एक विजिटिंग कार्ड छपवा लीजिएगा, वो विजिटिंग कार्ड हर मेडिकल स्टोर पे देते जाइएगा और उनका कॉन्टैक्ट डिटेल वहाँ से लेते जाइएगा। तो पूरे वीक आपको ऐसे करना है, दो तीन महीना ऐसे लगातार आपको करना है। अब क्या करना है, जब आप पहली बार Visit करने जाएंगे उसी मेडिकल स्टोर को जब दूसरी बार Visit करने जाना है फ्रेंड, तो मॉर्निंग टाइम में आपको एट ओ क्लॉक से नाइन ओ क्लॉक के बीच में या nine to ten o'clock के बीच में आपको सभी मेडिकल स्टोर का उस पर्टिकुलर एरिया में फ़ोन कर लेना है। या एक दिन पहले भी आप काम कर सकते हैं, आपको फ़ोन करके पूछना है कि मैं यहाँ से बोल रहा हूँ, ये ये कंपनी मेरे पास में है, आपको इसमें से किसी प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट है क्या। तो जो बड़े बड़े मोटे मोटे प्रोडक्ट होते हैं जो फास्ट रनिंग, जैसे मैं बोलूँ बीकासूल हो गया, ऑगमेंटिन हो गया, एलएमबी का कोई ब्रांड आता है, एलजेल आता है, तो ये आपके पास रिक्वायरमेंट है क्या, इस टाइप से हम उनसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, राइट। इस टाइप से क्वेश्चन पूछ के हमें आइडिया लग जाता है कि भाई इनको कोई मतलब एक प्रकार से रिमाइंड करा देते हैं, हमें ऑर्डर मिलने के चांस जो होते हैं। तो एक से डेढ़ घंटा आपको कम से कम बीस पच्चीस जो भी उस साइड के मेडिकल स्टोर वाले होंगे सभी को फ़ोन करना है। तो धीरे धीरे क्या होगा, फ़ोन करने से और मिलने से वो मेडिकल स्टोर वाला आपसे जुड़ने लग जाएगा, प्लस आपका नाम ना उसके ब्रेन में रजिस्टर्ड होना शुरू हो जाएगा। देखो जब तक मेडिकल स्टोर वाले के ब्रेन के अंदर अपना नाम आप रजिस्टर्ड नहीं करोगे तब तक डिमांड रहेगा भी ना तो भी आपको ऑर्डर नहीं मिलने वाला है, क्योंकि आपको जब उसको प्रोडक्ट की डिमांड आएगी, उसके पास ज़रूरत होगी तो आपका नाम क्लिक ही नहीं करेगा, जहां से रेगुलर लेता वहीं से लेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे रिमाइंड करा के सेल करने जाएंगे।
लोकल के अंदर मैं बताया सिटी के अंदर एक महीने का क्रेडिट साइड, एंड अगर आप जो है आ, काम कर रहे हैं इंटीरियर में काम करने जा रहे हैं तो वहाँ पे वीकली पेमेंट साइड होता है। जो कैश फ्लो की मैं बात कर रहा हूँ तो कैश फ्लो इसी तरीके से मेंटेन किया जाता है। जब हम बाहर काम करने जाएंगे तो एवरी वीक जो है वहाँ से पेमेंट हम लेके आए। इस हफ्ते जो भी माल सप्लाई कराया है, सप्लाई किया है, उसके अगले हफ्ते उसका पेमेंट ले लेंगे। कई बार मेडिकल स्टोर वाला क्या करता है, उस टाइम पूरा पेमेंट नहीं करता है तो वह एक हफ्ते के लिए और टाल देता है, तो दो हफ्ते में दे देगा। अगर इससे ज़्यादा कोई टालने लगे कि चलो और मतलब एक हज़ार का पेमेंट है दो दो सौ करके देने लगे, तो भाई उसको ध्यान देने की ज़रूरत है, उसको लिमिटेड गुड्स देने की ज़रूरत है, नहीं तो वो पेमेंट को फंसा सकता है। अंडरस्टैंड? तो ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। जो सिटी का एरिया मंथली पेमेंट, जो बाहर का इंटीरियर का एरिया वीकली पेमेंट, इस तरीके से आपको काम करना है। अब यहाँ पे medical store sorry medical rep का भी आपको सपोर्ट लेना है, जहाँ जहाँ बोले वहाँ पे माल सप्लाई करना है, ठीक है। एंड कंपनी से बहुत सारा स्कीम आता है जो कि मेडिकल स्टोर मेडिकल रैप आपको बताएगा, वहाँ पे करिएगा। बड़े बड़े हॉस्पिटल के जो मेडिसिन परचेज डिपार्टमेंट होता है उनसे आप बात करिएगा, वहाँ पे आप सप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये तरीका है जिसके थ्रू आप अपने आ, मतलब होलसेल का जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और ऐड कर देता हूँ कि मेडिकल स्टोर के सॉरी मेडिकल जो होलसेल है उसके ग्रोथ के लिए ना, ग्रोथ फैक्टर कौन कौन से हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड रिलेशनशिप, ठीक है। पहले नंबर पे आता है रिलेशनशिप, और रिलेशनशिप बिल्डअप कैसे होगा आपके लेग वर्किंग से। अगर आप होलसेल के अंदर ग्रो करना चाहते हैं तो भाई आपको लेग वर्किंग के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, लोगों से रेगुलर मिलना पड़ेगा। तीसरा है कि सिर्फ अपने जो वर्कर है, जो सेल्स बॉय है, उसके भरोसे मत बैठिए, ठीक है। आप खुद जाइए मार्केट के अंदर, पहले खुद एक्सप्लोर करिए, सारी चीज़ों को सीखिए। इससे क्या रहेगा, मान लो आपका वर्कर बहुत अच्छा काम कर रहा है, छोड़ के चला गया, अब आपका नया वर्कर आया, उसने वो एरिया या वो सब देखा ही नहीं है, आप उसको गाइड नहीं कर पाएंगे। लेकिन जब आप सभी जगह खुद आपने काम किया हुआ है तो जब आएगा कोई बंदा नया ज्वाइन करेगा, एक छोड़ चला गया, क्योंकि ये चलता रहता है, ये रूटीन प्रोसेस है। आएगा कोई दो महीना काम करेगा, कोई चार महीना काम करेगा, कोई पाँच महीना काम करेगा, वहाँ पे वो ज़्यादा आता रहता है, ठीक है। तो आपको वर्कर के ऊपर भरोसा नहीं करना है, अपना प्रेजेंस हमेशा बना के रखना है। सारे एरिया अपने आप के नॉलेज में होना चाहिए ताकि जब भी वर्कर चेंज हो तो आप आसानी से वो एरिया बता सको। चौथे नंबर पे ऑटोमेशन के ऊपर ध्यान देना है। कंप्यूटर के साथ अलाइन हो जाइए, सॉफ्टवेयर के साथ अलाइन हो जाइए, कौन सा शॉर्ट एक्सपायरी हो रहा है, कितना सेल का मूवमेंट आप हो रहा है, कौन सा मेडिकल स्टोर आपसे ज़्यादा लेता है, सेल्स एनालिसिस के ऊपर जो है टाइम स्पेंड करिए वीकली बेसिस पे या मंथली बेसिस पे, राइट। और टाइम से जीएसटी फिलअप करिए फ्रेंड, ताकि जीएसटी का प्रॉब्लम आपको ना आने पाए। और धीरे धीरे अब जो नई कंपनीज आ रही हैं, जो स्टार्टअप कंपनीज आ रही हैं, उनको भी अपने पास बुलाइए। वहाँ से क्या आपका इन्वेस्टमेंट ज़्यादा नहीं लगेगा और सेकेंडरी बेसिस पे पेमेंट होगा। गलत जगह माल सप्लाई मत करिए, जहाँ कहीं पेमेंट फंसता है वहाँ माल सप्लाई बिल्कुल मत करिए। लालच में मत आइए कि यार माल बिक जाएगा तो आज नहीं तो पेमेंट मैं कल निकाल लूँगा। वो एक निकालने के चक्कर में वो किसी अच्छी जगह जाकर सप्लाई हुआ हो सकता था जहाँ से आपको टाइम भी पेमेंट आ सकता था, बट आपने वो मिस्टेक किया कि आपने जहाँ सब जगह सप्लाई कर दिया, पेमेंट आ नहीं रहा है और आपका कैश फ्लो ब्रेक हो जाएगा।
क्योंकि जितना ज़्यादा आपका सेल बढ़ता जाएगा फ्रेंड होलसेल के अंदर, उतना ज़्यादा पैसा आपके पॉकेट से लगेगा, क्योंकि उधारी आप दे रहे हो। ऐसा नहीं कि सब कुछ कैश में आप सेल कर रहे हो। अगर आपका सिटी के अंदर सेल बढ़ेगा तो एक महीने का क्रेडिट देना पड़ेगा, लेकिन पीछे से आप कैसा माल खरीद के लेके आ रहे हो, आप कैश में खरीद के लेके आ रहे हो। सेम सिस्टम इंटीरियर के अंदर भी होता है, वन वीक का हम क्रेडिट साइड देते हैं, बट कोई कोई बड़ा काउंटर होता तो हमसे ज़्यादा का भी क्रेडिट साइड ले लेता है और हम बाउंड हो जाते हैं देने के लिए, बिकॉज वो बहुत अच्छा बड़ा काउंटर है, वहाँ से हम अकेले ही पचास हज़ार या एक लाख का धंधा निकाल सकते हैं, राइट। तो इस तरह से हमारा पैसा होता है मार्केट में फंसता जाता है। तो इसलिए ध्यान रखिए, जो गंदे क्लाइंट है, जो प्रॉपर टाइम पे पेमेंट नहीं देते, उनको हमेशा रिजेक्ट करिए और अच्छे जो क्लाइंट हैं उनके साथ में काम करिए। तो ये पाँच सात चीज़ों को अगर आप FOLLO करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इसके अलावा मेडिकल जो आपका सेल्स बॉय होता, उनके साथ कई बार चोरी का इल्ज़ाम बहुत लगता है, ठीक है, ऐसा गड़बड़ वो करते भी हैं। तो जब उनको आप कोई बिल देते हैं सप्लाई करने के लिए, वो सारा बिल अपने पास में रखिए, बिल को एक्यूरेटली चेक करिए एंड महीने के अंदर कम से कम अपने कंप्यूटर के साथ अपने फिजिकल stock को एक बार ऑडिट कर लीजिए। ऐसा नहीं कोई stock चोरी हो रहा है, कैमरा वैमरा तो लगा के आप रखेंगे, लेकिन stock को मैच करते रहिए, पहला। दूसरा, जो बैच नंबर है, सही बैच नंबर का मेडिसिन आगे सप्लाई करिए और पीछे से भी सही बैच नंबर का परचेज करिए। ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये चीज़ हो गया आपके ग्रोथ के लिए। अब यहाँ पे कुछ हम रेगुलेशंस की भी थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं, राइट, होलसेल रेगुलेशंस की, क्योंकि डीआई आएगा वो भी परेशान कर सकता है, वो आपसे पूछेगा क्या चीज़ें, कौन से पेपर लगेंगे, क्या लगेंगे। देखिए, आपका जो होलसेल का गोडाउन है फ्रेंड, या एक आपका शॉप है, तो उसके अंदर दो तीन चीज़ें आपके पास होनी जरूरी है। पहला, आपके पास परचेज रजिस्टर, जब आएगा डीआई चेक करने आएगा तो ये चीज़ देखेगा, परचेज रजिस्टर, सेल रजिस्टर, या फिर purchase bill and sale bill. हालांकि आपके कंप्यूटर के अंदर होता है, बट आप होलसेल का काम कर रहे हैं तो आपके पास फिजिकल कॉपी भी होगा। बिल हमेशा हम दो प्रिंट करते हैं, एक बिल हम रिटेलर को दे देते हैं और दूसरे बिल पे साइन करा के अपने पास में रखते हैं। तो आपके पास परचेज बिल होना चाहिए, आपके पास सेल बिल होना चाहिए। इसके अलावा आपका एक्सपायरी ब्रेकेज का एक अलग ही रैक बना हुआ होना चाहिए, या एक कार्टन का बॉक्स रख सकते हैं, उस पर मोटा मोटा लिखा होना चाहिए ब्रेकेज एंड एक्सपायरी, ठीक है, वहाँ प्रॉपरली लिखना लिखा होना चाहिए। इसके अलावा जो रैक होने चाहिए वहाँ पे मॉइस्चर नहीं आना चाहिए, वाइट लाइट हमेशा यूज करिएगा, एसी यूज करेंगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मॉइस्चर नहीं आना चाहिए, ड्राई रहना चाहिए प्लेस, ये ध्यान रखिए। कोई भी आप मेडिसिन का बॉक्स जो है आप सीधे फर्श पे मत रखिएगा, सीलन की वजह से ख़राब हो सकता है और डीआई आके आपको पेनल्टी भी मार सकता है, इसलिए उसको किसी भी रैक के ऊपर, खासतौर पर लकड़ी के जो रैक होते हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, आजकल लोहे वाले रैक भी आ रहे हैं या ग्लास वाले रैक आ रहे हैं जो काफ़ी ज़्यादा देखने में अट्रैक्टिव लगते हैं। डिपेंड करता है आपका बजट कैसे है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना रैक वगैरह ले सकते हैं। बट कंप्यूटर, फ्रिज, रैक, ये तीन चीज़ जरूर लीजिएगा आप जो है, जिससे आपकी मेडिसिन मेंटेन रहती है और आपकी अकाउंटिंग जो होती है वो भी मेंटेन रहती है, ठीक है। तो ये बेसिक चीज़ें है। डीआई आएगा तो इन सारी चीज़ों को चीज़ों चीज़ों को देखेगा और कुछ नहीं होगा। कुछ लोग डरते हैं कि डीआई आएगा तो सैंपल कलेक्ट कर लेगा, सैंपल मेरा फेल हो गया, किसी मेडिसिन को मैं सपोज दैट सेल कर रहा हूँ और उसका सैंपल फेल हो गया तो क्या हुआ, क्या मेरे डीआई मुझको पेनल्टी मार देगा, क्या मेरे शॉप के ऊपर ताला लगा देगा? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा रूल नहीं है। देखो, अगर आप किसी कंपनी का मेडिसिन बेच रहे हैं और वहाँ पे सैंपल फेल हो जाता है, उसके अंदर प्रॉपर नहीं मिलता, तो उसको आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं था। आप तो परचेज कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, आपके पास प्रॉपर बिल होना चाहिए और वो ऑथेंटिक होना चाहिए। देखो जैसे बीकासुल बहुत बिकता है, तो लोकल भी आ जाता है मार्केट के अंदर, तो आपको ये ध्यान रखना है ऑथराइज सोर्स से ही लेना है बीकासुल या बड़े ब्रांड जो है, इसका नकली भी लोकल भी आते हैं, ठीक है, वहीं पे जाके मामला गड़बड़ हो जाता है। आपने कोई लोकल सोर्स से लेके आया है, इससे ये पता चलता है कि आप जानबूझ के उस चीज़ में इन्वॉल्व हैं। बट किसी अच्छी कंपनी का कोई सैंपल फेल हो जाता है, उसमें रिजल्ट नहीं आता है, इसमें आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपके ऊपर कोई पेनाल्टी कुछ भी नहीं होने वाला है, बिकॉज आप एक डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनर हैं, आप कोई मेडिसिन बना नहीं रहे हैं। तो कोशिश ये करिएगा फ्रेंड कि कोई भी ऐसा गलत मेडिसिन बिना बिल के माल अपने होलसेल में मत रखिएगा और ऑथेंटिक सोर्स से लेके आइएगा, ठीक। कहीं से भी सस्ते के चक्कर मत खरीद लीजिए कि वहाँ लोकल दवा दे दिया और कल को आपके गले में पड़ गया और आपका लाइसेंस ही रद्द हो गया, प्लस आपके ऊपर पेनाल्टी हो गई। अगर आप ऑथेंटिक प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो वो कंपनी झेलेगी, आपके ऊपर कुछ भी नहीं होने वाला है, because you are a distributor partner, आप मैन्युफैक्चरर या मार्केटियर नहीं है, राइट। तो इसलिए आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बाकी डीआई आता है तो आपने सफाई नहीं रखी हुआ है, चीज़ों को सही से रखा नहीं, इस, इस चक्कर में दो चार रुपये खैर वो <laughs> लेके जाता है, वो आपको देना ही पड़ेगा मेंटेन करने के लिए। बाकी कोई कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, डीआई से बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। आप पेपर्स को मेंटेन रखिए और सारा काम आपका बड़े आसानी के साथ में हो जाएगा, ठीक है। चलो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है। अगर इसमें कोई चीज़ मैं छोड़ छोड़ दिया हूँ जो आपकी नीड थी, जो आप जानना चाह रहे थे, इसी वीडियो के नीचे मुझे कमेंट करके बनाइए, बताइए। मैं होलसेल के ऊपर और भी वीडियोज़ बनाऊंगा जिससे आपको वो इन्फॉर्मेशन, पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और होलसेल के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट जो सेगमेंट है उसके ऊपर भी मैं वीडियो लेके आना, आने वाला हूँ कि अगर आप सर्जिकल में काम कर रहे हैं या कोई मेडिसिन की मतलब आ, जो आप इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स होते हैं उसको लेके काम करना चाह रहे हैं तो वो कैसे तरीका होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हुआ तो एक लाइक कर दीजिएगा, जिससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो प्रोड्यूस करता रहूँ। बाय।